Good morning guys, how are you? I am your friend RJ once again with you with the new session of editorial. आज के हमारे पास जो editorial है उसके बारे में थोड़ा सा थाईलैंड के बारे में डिस्कशन हमारा हुआ है। और सबसे पहले आप इसका टाइटल देखिए, टाइटल था इसका कि backseat driving. What is backseat driving? अगर आप देखोगे तो let's suppose ये आपके पास में एक छोटा सा कोई कार हुआ, ठीक है। अब इस कार में ये इसके पहिए हो गए, ठीक, और इसको हम लोग थोड़ा और आगे देखें तो ये इसका थोड़ा सा एक शेप हो गया। मानो हो सकता है लगे नहीं आपको कि ये कार है, पर मैंने स्टिल ये कार ही बनाई है। मैं लिख देता हूँ इस पर, ये this is a car, okay, ठीक है। तो ये कार था आपके पास में। अब कार में अगर आप देखते हो कि यहाँ पर आप देखोगे स्टीयरिंग का सेंस यहाँ पर बनता है और यहाँ पर कोई पर्सन उसको चलाएगा, उसके बाद में ये पार्टीशन और यहाँ पर एक और पर्सन बैठा होगा। अब आप जानते हो कि जो फ्रंट सीट पे बैठा होगा वही तो ड्राइव करेगा, लेकिन अगर ऐसा नहीं हो रहा हो एक्चुअली में जो पीछे वाला है वही उसको गाइड कर रहा है, और एक्चुअली में अगर हम लोग देखें इनडायरेक्टली उसको हम लोग देखें तो वो पीछे वाला ही गाड़ी चला रहा होता है, तो उसे हम लोग बोलते हैं बैक सीट ड्राइविंग। यानी कि आप पीछे बैठ के भी, मतलब फ्रंट में नहीं हो लेकिन आप पीछे बैठ के भी सारा काम कर रहे हो आगे का, तो वही चीज़ हम लोग कह सकते हैं कि वो बैक सीट ड्राइविंग है। और ये काम कर कौन रही है? वहाँ की मिलिट्री। That means हम लोग ये कह सकते हैं कि अभी जो इस्टेब्लिशमेंट वहाँ पर है, जो अभी वहाँ पर जो रूल है वो असल में मिलिट्री का ही लगा हुआ है, तो मिलिट्री रूल चल रहा है वहाँ पर। पहले हम लोग उससे उस पर उस बात पर जाने से पहले हम लोग थाईलैंड के बारे में हम लोग समझ लें। थाईलैंड को अगर हम लोग समझने की कोशिश करें तो थाईलैंड की जब बात की जाती है तो let's suppose ये आपके पास में इंडिया है। इंडिया एक एशियन कंट्री है और साथ के साथ ही अगर हम लोग इसी के साउथ वेस्ट में अगर हम लोग देखें तो थाईलैंड आता है। थाईलैंड काफ़ी फेमस है, इसकी जो कैपिटल सिटी है बैंकॉक, बैंकॉक को लेकर काफ़ी काफ़ी फेमस है ये, क्योंकि यहाँ की जो खूबसूरत बीचेस हैं उन बीचेस की वजह से ये काफ़ी फेमस है। और दूसरी बात इसकी अगर हम लोग देखें तो यहाँ की जो हम लोग देख रहे हैं करेंसी, तो वो होती है भात, बी एच टी, जो बीटा के सेंस में इस टाइप से उसको रिप्रेजेंट किया जाता है, ये इस टाइप से, ठीक है। तो बीटा करके ये इसका होता है। अब चलिए यहाँ पर मोस्टली यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं तो शुरू से यहाँ पर जब देखा जाए तो पहले मोनार्की ही रहा है। मोनार्की क्या होता है पहले वो टर्म समझ लो कि मोनार्की क्या होता है। There is a word monarchy, ये हमेशा से गड़बड़ हो जाता है इसमें, ठीक है। मोनार्की जो आपके पास में वर्ड था आप उसको समझो पहले। आर्क जो वर्ड रखता है तो हमेशा ये रिप्रेजेंट करता है रूल को। कहीं पर कोई शासन हो रहा हो तो उसके लिए आर्क आता है। डेमो डेमोक्रेसी हो गया तो वो तो एक अलग वर्ड गया जिसमें क्रेसी वर्ड होता है, ठीक है, वो भी आपके पास में इसी में जाता है, वो भी रूलिंग को लेके जाता है, ठीक है। मोनार्की हो गया, हायरार्की हो गया, ये सब आपके पास में आर्क जो वर्ड होते हैं वो सब रूलिंग के सेंस में जाते हैं, कहीं पे शासन की बात करते हैं। तो कहीं पर कोई किंग है वो अभी भी शासन में हो तो उसे हम लोग मोनार्की के सेंस में रखने की कोशिश करते हैं। जहाँ पर कोई फैमिली है वो अगर उस उसको हम लोग देखें तो वो आपके पास मोनार्की है, अगर वो वही रूल कर रही हो तो कोई किंग है वो अभी भी किंग वाला सिस्टम चल रहा है तो वो मोनार्की के सेंस में अभी भी जाता है, ठीक है।
आओ समझें। On the face of it the election of Srettha Thavisin, ठीक है, जो श्रेठा थाविसन है उनकी बात हो रही है। अब property tycoon from the Pheu Thai party, जो पेउ थाई पार्टी से बिलोंग करते हैं। टाइकून मतलब होता है जो बिजनेस में कोई सक्सेसफुल आदमी रहा हो तो उसे हम लोग टाइकून बोलते हैं। मोस्टली ये टर्म बिजनेस में ही यूज होती है। From the Pheu Thai party as Thailand's prime minister remarks a shift toward, अब हुआ क्या कि जो थाईलैंड की जो प्राइम मिनिस्टर है उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो शिफ्ट हुआ है, कहाँ हुआ है, सिविलियन गवर्नेंस के ऊपर, यानी कि वो चाहते हैं कि वहाँ पर सिविलियन गवर्नमेंट आए, किसकी जगह पर, from almost a decade of military rule, जो मिलिट्री रूल वहाँ पर चल रहा है, जो मिलिट्री का एस्टेब्लिशमेंट की वजह से जो उसका जो एंगेजमेंट उसमें चल रहा है, जो मिलिट्री ने वहाँ पर जो शासन स्थापित किया हुआ है उसको हटाकर, कब से हो रहा है ये, टेन ईयर्स, मतलब एटलीस्ट टेन ईयर्स तो हो ही गए हैं उस चीज़ को लेके कि दस साल से जो मिलिट्री रूल चल रहा है उसको हटा के हम लोग वहाँ पर एक सिविलियन गवर्नमेंट लाएं जो डेमोक्रेसी को प्रमोट करे और थोड़ा सा प्रोग्रेस की सोचे, ठीक है। But that is not the full story. अब अगर आप सोचते हो कि यही यहाँ पर कंप्लीट बात है, नहीं, इसके अलावा भी वहाँ पर अभी और भी कुछ चीज़ें बाकी हैं। मूव फॉरवर्ड, आगे बढ़ते हैं यहाँ से। The party that won the May parliamentary election, क्या बोला है कि जो पार्टी अभी मई में जो पार्लियामेंट के इलेक्शन हुआ था उसकी बात हो रही है, was prevented from forming the government by the military royalist, royalist nexus because of its progressive and anti-establishment views. अगर हम लोग इस बात को लेके समझ-, समझें, जिस पार्टी ने मई में जो पार्लियामेंट्री इलेक्शन हुआ था और उसको मेजोरिटी मिला था, तो उनको ब्लॉक कर दिया गया, उनको रोक दिया गया है, स्टॉप कर दिया गया है, प्रिवेंट कर दिया गया है। क्या करने से कि आप गवर्नमेंट मत बनाओ, गवर्नमेंट बनाने से उनको रोक दिया गया है। और रीज़न क्या था उसमें, क्योंकि वो जो उनकी जो पॉइंट ऑफ व्यूज थे, जो आइडियोलॉजी वो फॉलो कर रहे थे, वो किसके खिलाफ थी, वो वहाँ की जो ऑलरेडी एस्टेब्लिशमेंट, जो मोनार्की हम लोग अभी देख के आए थे, मोनार्की के खिलाफ थी या फिर मिलिट्री के खिलाफ थी, और या यह हम कह सकते हैं कि थोड़ा वो प्रोग्रेसिव होकर सोच रहे थे, देश का भला सोच रहे थे वो, तो उसको केवल इन व्यूज़ की वजह से उनको ह-, वहाँ पर रोक दिया, ब्लॉक कर दिया गया है, ठीक है। अब रीज़न तो इसके लिए और भी देंगे वो, ऐसा बात नहीं है कि सिर्फ इसी व्यू से उनको हटा रहे हो, बट एक्चुअल यही कहा जा रहा है, ठीक है। Of its progressive and anti-establishment views, while Pheu Thai Party, जो Pheu Thai Party है, the second largest party, जो, जो second largest party थी और जिसमें मिलिट्री का इन्फ्लुएंस रहा है, was given a chance, उसको एक मौका दिया गया after it agreed to form a coalition. Coalition के लिए, अ, उन्होंने बोला है कि आप अपना गठबंधन बना सकते हो। गठबंधन मोस्टली जो जब होता क्या है, कोलिजन को समझो थोड़ा सा। कोलिजन में ऐसा होता है कि, अ, अगर किसी भी पार्टी का मेजोरिटी नहीं मिला हो, ठीक है, तो दो पार्टीज आपस में आके ए, ए, एक हो जाती हैं, अपना गठबंधन करती हैं, कोलिजन करती हैं, और फिर वो दोनों मिलके एक रूल एस्टेब्लिश करते हैं, एक गवर्नमेंट फॉर्म करते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं कोलिजन, ठीक है। अपने इंडिया में भी कहीं कई बार ये हुआ है विद मिलिट्री अलाइंड पार्टीज, ठीक है, जो मिलिट्री, मिलिट्री के साथ जो अलाइन जो पार्टीज थी उनके साथ में उनका कोलिजन हुआ है और फिर उन्होंने गवर्नमेंट को फॉर्म किया है।
ठीक है, ये जो वहाँ के एक काफ़ी अच्छे लीडर रहे हैं, इनका मुझे एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन नहीं पता पर मैं कोशिश करता हूँ, पिटा लिमजाउरेंट, लिमजाउरेंट, ठीक है, लिमजाउरेंट की अगर हम लोग बात करने की कोशिश करें तो leader of move to voters, जो लीडर्स की, वो जो मिस्टर पीता थे उनकी बात हो रही है कि जो वोटर्स को एंगेज कर रहे थे या फिर डेमोक्रेसी को प्रमोट करने वाले जो इंसान थे, इंक्लूडेड इंश्योरिंग, उन्होंने लोगों को क्या किया था, इंश्योर किया था इकोनॉमिक जस्टिस, कि आपको क्या मिलेगा, आपकी जो इकोनॉमी है उसके लिए जस्टिस मिलेगा, आपकी इकोनॉमी आपके आपकी जो इकोनॉमी है वो ग्रोथ करेगी और उससे आपकी भी वेल्थ बढ़ती हुई जाएगी। Keeping the military in check, और वो क्या करेंगे, मिलिट्री के ऊपर कुछ ना कुछ हो सकता है वो इन्वेस्टिगेशन रखेंगे। And amending the controversial, controversial मतलब जिसके ऊपर काफ़ी संदिग्ध बातें हो रखी हो, जिसके ऊपर कहीं ना कहीं कुछ एलिगेशंस लगे हों, लेसे मजेस्टे लो, लेसे मजेस्टे लो को उन्होंने क्या किया है कि इसको हम अमेंड ही कर देंगे। अब what is lese lese majeste, lese majeste की अगर हम लोग बात करने की कोशिश करें तो ये हमारे यहाँ का टर्म तो है नहीं और हमारे यहाँ की लैंग्वेज लैंग्वेज भी नहीं है। अगर हम लोग देखें थाईलैंड की बात करें तो थाईलैंड की जो ऑफिशियल लैंग्वेज मानी गई है वो है थाई लैंग्वेज, ठीक है, तो थाई लैंग्वेज वो यूज़ करते हैं। तो थाई लैंग्वेज में एक वर्ड चलता है उनका लेजे मजेस्टे लो, जिसमें मोनार्की यानी कि जो राजा महाराजाओं की कोई ऐसा एस्टेब्लिशमेंट हो या गवर्नमेंट हो जो राजा चलाते हैं या फिर रानी चलाते हैं, किंग और क्वीन वाला जो शासन होता है उसको हम लोग बोलते हैं लेजे मजेस्टे, या फिर हम लोग कह सकते हैं मोनार्की, हम लोग उसके लिए वर्ड यूज़ करें। तो उसको हम लोग क्या कर देंगे, कंप्लीटली अमेंड कर देंगे। दैट शील्ड्स द मोनार्की, ठीक है, जिसको किसने, मोनार्की ने ऐड किया हुआ है, जो कहीं ना कहीं मोनार्की के ऊपर अभी भी क्या कर रहा है, शील्ड बन के उसकी प्रोटेक्शन कर रहा है फ्रॉम पब्लिक क्रिटिसिज्म, और जिसकी वजह से क्या नहीं हो पा रहा है, पब्लिक क्रिटिसिज्म नहीं, बिल्कुल हो, बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा, कोई उनके खिलाफ सुन भी नहीं पाता इन चीज़ों को। Mister Pita, Pita whose coalition had a clear majority, जबकि जो मिस्टर पीता थे उनकी पार्टी के पास में क्या था, एग्जैक्ट मेजोरिटी थी, लेकिन स्टिल उनको नहीं बनाया गया in the elected lower house of parliament, यानी कि पार्लियामेंट्री जो इलेक्शन थे उनके पास उनके पास एग्जैक्ट मेजोरिटी था, लेकिन फिर भी उनको नहीं दिया गया वो चीज़। Had tried to form the government twice, दो बार, दो बार उन्होंने क्या किया है, गवर्नमेंट बनाने की कोशिश करी, लेकिन दोनों बार उनको ब्लॉक कर दिया गया है। He was later sorry but uh, but was blocked by the military appointed senators, जो वहाँ के जो मिलिट्री के रिप्रेजेंटेटिव थे जिनको उन्होंने सेनेट में बिठा रखा था, उन्होंने उसको क्या कर दिया, ब्लॉक कर दिया। ही वाज लेटर बार्ड, और उसके बाद में उनको बैन ही कर दिया, ठीक है। इसको हम लोग बैन करने के सेंस में भी ले सकते हैं और कभी किसी को जेल भेज दिया वो भी हम लोग इसके लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। From parliament over allegations of hiding details of shares in a now defunct media कर ली। डिफंक्ट को अगर हम लोग बोलते हैं नॉट इन यूज, ठीक है, नॉट इन यूज, कोई चीज ऐसी हो जो नॉट इन यूज हो, या इनऑपरेटिव हो, नॉन फंक्शनल हो, तो उसे हम लोग बोलते हैं जो चीज़ अभी फंक्शन नहीं कर रखी हो। तो डिफंक्ट मीडिया कंपनी, जो मीडिया कंपनी उनकी थी वो अब बंद हो चुकी है, तो उसमें उनका कितना शेयर था इसकी डिटेल उन्होंने छुपाई है। ये रीजन देके उनको क्या कर दिया गया है, डिबार कर दिया गया है, ब्लॉक कर दिया गया है, ठीक है। The constitutional court is hearing a petition, और जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है वो इसके ऊपर हियरिंग भी सुन रहा है, एक पिटिशन जो दायर की थी वो सुन रहा है, against Move Forward's promise to amend the lese majeste law which could lead to its dissolution, ठीक है। आप समझ रहे हो इस चीज़ को कि अगर आप कोई चीज़ पहले से इस्टेब्लिश होती है तो उसके लिए अगर आप उसको हटाना चाहोगे तो एकदम से वो चीज़ नहीं कर पाओगे, उसके लिए आपको बहुत पिसना पड़ेगा, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। आप तो कोई चीज़ चाह रहे हो कि एक दिन में वो हो जाए, नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो मिस्टर पीटा ने ये बहुत अच्छा काम किया, लेकिन उनको कहीं ना कहीं इस चीज़ से हमेशा बैक फुट पे आना पड़ा है, हमेशा वो पीछे चलते रहे, ठीक है। और वापस से वही लोगों के सामने एक इमेज किसी और की है लेकिन असली चेहरा किसी और का है। आ, मुझे नहीं कहना चाहिए बट आपको पता है पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी हम अगर देखने की कोशिश करें तो कहीं ना कहीं ऐसा कहा जाता है कि वहाँ पर भी बैक सीट पे जो ड्राइविंग कर रहा है वो असल में आपके पास मिलिट्री है, और जो पपेट गवर्नमेंट उन्होंने रखी हुई है वो एक अलग हो गया, ठीक है। ऑल्दो ये मेरे टर्म नहीं होने चाहिए था बट फिर भी स्टिल आप लोग जानते हैं, सभी इस चीज़ से अवेयर हैं, कोई नई बात नहीं बता रहा हूँ मैं, ठीक है। Thailand has had phase of democratic experiment but the military has always maintained an outsized influence. क्या कह रहे हैं वो कि वहाँ पर डेमोक्रेटिक एक्सपेरिमेंट चलते रहे हैं, कोशिश करी ही लोगों ने कि यहाँ पर डेमोक्रेसी आ जाए, लेकिन स्टिल हमेशा मिलिट्री ने इस बात का ध्यान रखा है कि हमारा इन्फ्लुएंस है वो कम नहीं होना चाहिए, वो हमेशा उनका एक प्रभाव अपने आप में मेंटेन करके उन्होंने रखा रखा है। ओवर द पास्ट सेंचुरी, लगभग सौ सालों से ये बात चलती आ रही है और यही चीज़ देखी जा रही है, ठीक है। Thai military has carried out over a dozen coups, ठीक है। डजन मतलब हम लोग कह सकते हैं एक डजन में हम लोग कितना काउंट करते हैं, बारह, और कॉप्स का मतलब होता है रूल चेंज, ठीक है, यानी कि पार्टी में पार्टी में बदलाव हो चुका है, गवर्नमेंट इतना चेंज हो चुका है, मतलब उन्होंने लगभग उनके ऊपर ये एलिगेशन लगे हुए हैं कि उन्होंने बारह बार तख्ता पलट किया है, बारह बार उन्होंने कॉप्स किया है, with all being endorsed by the monarchy. और उनका सपोर्ट कौन कर रहा है, जो वहाँ के राजा रानी है वो इसको सपोर्ट कर रहे हैं। एंडोर्ड यहाँ पर किस चीज़ को हेल्प करना हम लोग कहेंगे, ठीक है, हेल्प करना हम लोग कह सकते हैं, इवन सपोर्ट करना भी हम लोग कह सकते हैं। तो इस चीज़ को सपोर्ट कौन कर रही है, वहाँ की मोनार्की कर रही है। The military's stronghold has also produced populist resistance off and on. और हम लोग ये देखते हैं कि मिलिट्री का जो ये एंगेजमेंट है ये हमेशा कभी दिखता है और कभी नहीं दिखता है। The Pheu Thai party itself is the third incarnation of the pro democracy movement. अगर हम लोग देखें जो प्रो डेमोक्रेसी यानी कि जो लोग डेमोक्रेसी को सपोर्ट कर रहे थे, डेमोक्रेसी से भी कुछ आगे जाते थे वो लोग, तो वो इसी का एक हिस्सा रहे थे, वो इसी का हम लोग कह सकते हैं कि इनकारनेशन था, वो थर्ड इनकारनेशन था, उसी से उसका जन्म हुआ था। वहाँ पर कोई प्रो डेमोक्रेसी मूवमेंट हुआ था, उसी में से वो पार्टी निकल के आई थी।
Founded by Thaksin Shinawatra who was ousted. अब यहाँ पर अगर आप देखोगे वर्ड यूज हुआ है हु। अगर हु की बात याद हो आपको भाई, जो ऑफलाइन क्लास में पढ़ रहे हैं उनको आपको याद होगा, रिलेटिव प्रोनाउन मैंने आपको पढ़ाया था और आपको मैंने ये भी बताया था रिलेटिव प्रोनाउन की उस क्लास में मैंने आपको ये चीज़ें बताई थी कि अगर आपके पास में कहीं पर हु या फिर हुम आप यूज़ करते हो तो कंडीशन क्या होती है उसमें कि इससे पहले आपके पास क्या होना चाहिए, एक एंटीसीडेंट होना चाहिए। आपके पास जो एंटीसीडेंट होगा उसी में से आप इसका रेफरेंस ले सकते हो। अब आपने इसको देखा था कि ये आपके पास में यूज होता है सब्जेक्टिव केस में और ये आपके पास में यूज होता है ऑब्जेक्ट की फॉर्म में, ठीक है। ये वाला हम लोग सीख के आए थे, ठीक है। तो यहाँ पर जो हु आया है वो किसके लिए आया है भैया, ये ताकसिन साहब के लिए आया है, ठीक है। वॉज, अब देखो हु आया है उसके बाद में क्या है, helping verb, that means we can say ना कि हु आपके पास में एज ए सब्जेक्ट वर्क कर रहा है। आउटेस आउस्टेड फ्रॉम पावर इन 2006, जो 2006 में पावर की बात हुई थी उनको वहां से उस टाइम पे हटाया गया था। Prior to the May elections, ठीक है, मई के इलेक्शन से पहले की ये बात हो रही है। फेउ थाई हैड वाउड, वाउड मतलब उन्होंने प्रॉमिस किया था, वादा किया था, उन्होंने प्रॉमिस किया था, वादा किया था। किस चीज का वादा किया था भाई? To keep the military out of politics, कि वो क्या करेंगे कि वो मिलिट्री को पॉलिटिक्स से बाहर कर देंगे। Only to walk back on its promises, और ये कहा था कि हम लोग इसी इसी के ऊपर अपनी बात पे अड़े रहेंगे। It now says that it will not support amending, और अब वो कह रहे हैं कि अब हम लोग क्या करेंगे, हम इस चीज को सपोर्ट नहीं करेंगे, द लेसे मजेस्टी लॉ, ठीक है। Citing a lack of consensus, incidentally Mister Thaksin who was sentenced in absentia to eight years in prison for corruption. क्या बोल दिया, एब्सेंटिया मतलब लोग उसको उनको नजरबंद कर दिया गया है, वो अपने किसी को नजर ही नहीं आएंगे, नजरबंद कर दिया गया है कहाँ, किसी जेल में, किसके चार्जेस के ऊपर कि उन्होंने करप्शन किया है या फिर मिसयूज ऑफ पावर किया है, ठीक है। Return after fifteen years of exile, अब इस पंद्रह साल की जो वनवास के बाद वो लौटे हैं, on the day parliament election elected Mister Srettha as prime minister, और उसी दिन क्या हुआ है कि उन्होंने मिस्टर श्रेटा को क्या किया है, प्राइम मिनिस्टर के रूप में चुन लिया है। Mister Thaksin was arrested on arrival, और उनको आते ही उनको क्या कर लिया है, अरेस्ट भी कर लिया वापस से, ठीक है। But his return raises questions on whether the Pheu Thai might cut a deal, कि कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि जो पेउथाई पार्टी है वो इसी चीज में डील कर रही हो इस चीज को लेके, with the military to ensure his safety, ताकि उनकी सेफ्टी, किनकी, मिस्टर थाकसिन की सेफ्टी हो सके।
एंड प्रोबेबल रॉयल पार्डन, और क्या चाह रहे हैं वो कि उनको एक जो राजा रानी है उनकी तरफ से क्षमा मिल जाए, in exchange for the not harming the interest of the establishment. किसके बदले में कि जब हम आपको जेल में नहीं भेजेंगे वापस से, बट आप लोग जो मिस्टर ताकसिन से कहा जा रहा है कि आप अगर क्या नहीं करते हो, एस्टेब्लिशमेंट को कोई हार्म नहीं करते हो, किसी को छेड़छाड़ नहीं करते हो, अपने आप को न्यूट्रल रखोगे तो हम आपको फ्रीली घूमने देंगे इस चीज़ के लिए। Whatever Thai politicians might call it, this is not a democratic transition. हम लोग कहेंगे कि भाई जो थाई लोग हैं जो कुछ भी बोलते हैं उसको, लेकिन हम इसको डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन नहीं कहेंगे। The military has moved to backseat driving. ऐसा लगता है कि जो मिलिट्री है वही क्या कर रही है, बैकसीट ड्राइविंग कर रही है, keeping it it its interest intact and flouting the spirit of election result. ठीक है, फ्लोटिंग का मतलब होता है किसी को इग्नोर करना, इग्नोर करना हम लोग कह सकते हैं, या फिर किसी का उल्लंघन करना। ठीक है, ठीक, ओवररूल्ड करना, we can also use this word overruled. किसी को आप ओवररूल कर रहे हो, मान ही रहे हो किसी के रूल को। The spirit of the election, यानी कि जो इलेक्शन हुए हैं उसके रूल, उन बातों को, उन रिजल्ट को आप इग्नोर कर रहे हो कंप्लीटली। ठीक है, और ऐसा कर कौन रहा है, जो मिलिट्री है वो कर रही है वहाँ की। ठीक है, और Mister Srettha could find it hard to tackle Thailand's myriad challenges, जो वेरिड टाइप के उनके पास चैलेंजेस आने वाले हैं उनकी, that include reviving a sluggish economy. Sluggish का मतलब जो बिल्कुल अदर झूल में पड़ी हुई है, जिनका कोई मतलब ही नहीं है। ऑल द स्लगिश का मतलब हम लोग कहते हैं जो ढीला ढाला होता है, उसका कोई मतलब ही नहीं, जिसका कोई प्रोग्रेस ही नहीं है। ठीक है, and advancing democratic rights when his government is remote controlled by the establishment. जबकि वो वो चाह रहे हैं कि हाँ, वो उनकी जो स्लगिश गवर्नमेंट है उसको नॉर्मल करके उसको आगे प्रोग्रेस में लेके जाएं, लेकिन जब उन्हें खुद पता है कि उनकी जो गवर्नमेंट है वो रिमोट से चलने वाली गवर्नमेंट है, तो वो क्या कर पाएंगे उसमें। इसके लिए अगर मैं आपसे कहना चाहूँ कि भाई ये तो यहाँ तक की बात हो गई, बट इसके लिए अभी तक हम लोग जो फाइनली समझ पाए हैं वो क्या चीज़ हो सकती है आपके पास में। मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू रख रहा हूँ, आप लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यू इसके लिए कमेंट बॉक्स में मुझे बताना। ठीक है, जब बात हम लोग कर रहे हैं थाईलैंड के लिए, तो थाईलैंड के लिए ये कहा जा रहा है कि वहाँ पर असल में अभी भी जो अनार्की है वही चल रही है। अनार्की मतलब जहाँ पर कोई राज, मतलब हम लोग कह सकते कोई रूल ही नहीं, कोई शासन ही नहीं हो, बस जो चाहा जिसने चाहा वैसे उसको यूज़ कर लिया। असल में देखा जाए तो वहाँ का जो इस्टेब्लिशमेंट है, दैट मीन्स जहाँ की जो मोनार्की, जो राजा रानी वहाँ के हैं, वो मिलिट्री के साथ में एंगेज हो रखे हैं और उन्होंने अभी भी पावर को होल्ड किया हुआ है। वहाँ पर वो डेमोक्रेसी को पनपने नहीं देना चाह रहे हैं। पनपने नहीं देंगे, नॉर्मल सी बात है कि अगर वहाँ पर डेमोक्रेसी नहीं होगी तो अभी भी उनका राज चलता रहेगा, उनका राजपाट वैसा का वैसा ही रहेगा, कोई कुछ करेगा नहीं, सब कुछ उनके हाथ में रहेगा। लेकिन हमेशा हम लोग जानते हैं कि ये जो एरा है, अब यहाँ पर पूरा जो विश्व है वो एक ग्लोबल विलेज होता जा रहा है, तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों के बारे में सुनेंगे तो सबकी आइडियोलॉजी अलग अलग होती है और उनके पास भी जो वहाँ के लोग बाग है उनके पास ये जा रही है।
लोग कहीं ना कहीं अगर डेमोक्रेसी नहीं होती तो परेशान होते ही हैं। आप इस चीज़ को देख सकते हो, अफगानिस्तान हो गया, पाकिस्तान हो गया, इधर उधर अपने आस इवन एशियन कंट्रीज जितने भी हैं उनमें भी ये चीज़ देखने को मिल रही है। और हमें तो इस चीज़ का शुक्र शुक्रगुजार होना चाहिए कि हम लोग काफ़ी ज़्यादा एक होल्डिंग पोजीशन में है कि हम लोग लोगों को लीड कर रहे हैं, वापस से उस विश्व गुरु बनने की राह पर चल रहे हैं। थाईलैंड के लिए हम लोग प्रे ही कर सकते हैं कि भाई वहाँ पर मोनार्की वगैरह हट के अब वहाँ पर वापस से गवर्नमेंट जो है डेमोक्रेसी वाली है वो आ जाए। तो यही था आज की इस सेशन में। मिलता है नेक्स्ट क्लास में। Till tata bye. I hope you enjoyed it. Bye bye.